नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। विद्यार्थी जीवन एक ऐसा जीवन होता है जिसे संघर्षों का एक दौर कहा जा सकता है, लेकिन इस संघर्ष से उबरने के बाद जो खुशी मिलती है, उस खुशी को देखकर, उस खुशी को जीकर सिर्फ वो व्यक्ति जो संघर्ष कर रहा है वही नहीं खुश होता है, वही नहीं उससे अभिभूत होता है, बल्कि उसके साथ साथ उसका पूरा परिवार, उसके पूरे दोस्त, उसके सारे हितैषी उस खुशी को लेकर थोड़ा थोड़ा बांटते हैं और बहुत ही ज़्यादा उससे अभिभूत हो जाते हैं। मेरे साथ इस वक्त यूपी में ऑल यूपी रैंक 12 असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर चयनित हुए हैं आकाश आनंद वर्मा जी हैं। बहुत बहुत स्वागत है आकाश जी आपका Inside Bharat TV पे।
नमस्ते।
इस एग्ज़ाम को UP UP H E S C conduct करवाती है और आपका ऑल यूपी रैंक 12 आया है। इसके लिए आपको सबसे पहले बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
थोड़ा सा जैसे कि ये पूछना इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि सब लोग पूछते हैं और सब लोग जानना भी चाहते हैं, क्योंकि बड़ी उपलब्धि है।
बिल्कुल। जी।
शुरुआती दौर, तो शुरुआत की पढ़ाई कैसी रही और उसके बाद आ, मतलब शुरू से टीचिंग ही करना था या फिर कुछ और करना था, गलती से इधर आ गए?
नहीं नहीं, इसी फ़ील्ड में जाना था बचपन से ही।
जी।
हाँ हाँ।
तो शुरुआती मतलब पढ़ाई कहाँ से हुई आपकी, थोड़ा सा?
शुरुआती हमारी छः से बारह तक तो जवाहर नवोदय विद्यालय महाराजगंज से हमने स्टार्ट किया अपना जो जीवन था।
नवोदय के प्रोडक्ट।
जवाहर नवोदय विद्यालय से हमने शुरू किया अपना, छः से बारह वहीं से रहा। फिर उसके बाद से जैसे मेरा पहले से ही जो एम था वो इसी विभाग में एजुकेशन फ़ील्ड में ही जाना था, तो उसी हिसाब से मैंने अपना टारगेट सेट किया कि हमें बीएससी एमएससी में ही जाना है, इंजीनियरिंग फ़ील्ड में नहीं जाना था या फिर किसी और फील्ड में। तो उसी हिसाब से मैंने बीएससी इलाहाबाद से किया। इलाहाबाद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, वहाँ बीएससी में मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा।
हम्म।
आफ्टर that MSc वहाँ से ही मेरी हुई। एमएससी में मेरी सेकेंड रैंक थी वहाँ पर।
हम्म।
उसके बाद से मैंने नेट जेआरएफ के एग्ज़ाम दिए, वहाँ पे भी मेरा नेट जेआरएफ में मतलब दो दो बार सिलेक्शन हुआ मेरा 2017 की में, जून और दिसंबर दोनों मेरा जेआरएफ सिलेक्शन हुआ वहाँ पे।
हम्म।
आफ्टर that मेरा सिलेक्शन आईआईटी दिल्ली में रिसर्च के लिए हुआ था। आईआईटी दिल्ली और आइजर भोपाल रिसर्च के लिए।
अच्छा।
रिसर्च मतलब एम था कि रिसर्च फील्ड में जाना था उस टाइम। तो आईआईटी दिल्ली से सिलेक्शन हुआ था और उसी टाइम आइजर भोपाल में भी सिलेक्शन हुआ था। तो आईआईटी दिल्ली में जैसे ही मेरा सब कुछ ठीक चल रहा था, उसी टाइम कोरोना का दौर आ गया। अप्रॉक्स वही 2019-20 की बात है, कोरोना जब आया था। तो और जस्ट कोरोना आने से पहले ही मेरा selection N C T U Taiwan वहाँ पे भी हुआ था रिसर्च के लिए, लेकिन कोरोना के कारण मैं वहाँ जा नहीं पाया। और डेढ़ दो साल हमने घर पे ही जो हम लोग का बीता। और उसी में उसी टाइम पे ये पीजीटी की वैकेंसी आई हमारी, U P S C S S B उसे कंडक्ट कराती है। तो मैंने मतलब उसकी तैयारी करी उसमें छुट्टी के दौरान और मेरा सिलेक्शन उसमें हो गया। एंड आफ्टर आफ्टर that अभी जब मैं वहाँ पे ज्वाइन कर लिया, उसी के बाद पॉलिटेक्निक कॉलेज में भी वैकेंसी आई अपने यूपी की ही, जो लोक सेवा आयोग कराती है। उसमें एग्ज़ाम दिया तो उसमें ओवरऑल जो यूपी में मेरा रैंक था वो ट्वेंटिथ रैंक था, बीसवां रैंक था। और उसी के पैरेलल ही U P H S C जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है अपने यूपी का, वो भी दिया था। तो उसका भी सत्रह सत्रह अट्ठारह जून में रिज़ल्ट आया उसका। तो उसमें ओवरऑल यूपी बारहवीं रैंक मतलब उसमें मुझको मिली है। तो
जिस हिसाब से अभी आप बता रहे थे कि इसमें सिलेक्शन हो गया, उसमें सिलेक्शन हो गया, यहाँ सिलेक्शन हो गया, वहाँ सिलेक्शन हो गया, तो इस पर एक सवाल तो बनता है, कहाँ सिलेक्शन नहीं हुआ, कौन सा फॉर्म डाले और उसमें सेलेक्ट नहीं हुए? कुछ ऐसा है?
ऐसा तो एक बार वेटिंग में रह गए थे पॉइंट फोर मार्क्स से।
पॉइंट फोर से।
पॉइंट फोर मार्क्स से असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम था, अपने स्टेट का नहीं था, वो दूसरे स्टेट का था, गुजरात का था। वहाँ का लोक सेवा आयोग कंडक्ट कराता है। तो वहाँ पे गए थे एग्ज़ाम देने के लिए, बट वहाँ पॉइंट फोर मार्क्स से वेटिंग में आ गया था मेरा, पहली वेटिंग मेरी थी और वो पॉइंट फोर मार्क्स से ही वेटिंग रह गई थी। दुख तो बहुत हुआ था।
<laughs> बिल्कुल दुख होगा, जैसे कि अब जैसे नेता लोग चुनाव लड़ते हैं और कोई प्रधानी के चुनाव में ज़्यादातर ऐसा होता है, कोई एक आध वोट से जब हार जाता है तो तिलमिला के रह जाता है, तो वही वाली हालत होती होगी।
बिल्कुल। हाँ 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 बिल्कुल। हाँ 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 वो जो पॉइंट फोर मार्क्स से हुआ था, वेटिंग में आ गए थे हम, बहुत दुख हुआ था, लेकिन फिर ठीक है, उधर समय ढलता रहता है, कभी कभी हार जीत लगा रहता है, उतार चढ़ाव आते रहते हैं।
लेकिन एक जगह ही उतारा है, बाकी जगह तो चढ़ाव ही था, तो क्या दिक्कत है?
हाँ, बाकी जगह ठीक ठाक था। बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, अभी क्या मतलब कि भविष्य कहाँ देख रहे हैं अभी, मतलब रुकना है या फिर अभी भी?
नहीं, अभी तो आगे देखते हैं, कोशिश है आगे और जाने, इस सोच रहे हैं इसी फील्ड में आगे जाने के लिए तत्पर हैं।
ये सिर्फ अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है।
हाँ, कोशिश तो यही है कि आगे इस फील्ड में और अच्छा करें। बिल्कुल।
जैसे कई सारे लड़के हैं जो ये वीडियो देख रहे होंगे, और मैं अभी कुछ दिन पहले प्रयागराज से आया जहाँ पे बच्चे तैयारी करते हैं कई सारे वनडे एग्जाम की, यूपीएससी की और तमाम चीज़ों की।
हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म, जी जी।
हो सकता है कुछ बच्चे आपके भी फील्ड से हों।
हाँ हाँ हाँ।
जैसे पढ़ाई रेगुलरिटी मांगती है, जहाँ तक मैंने सुना है, क्या मतलब स्ट्रेटजी क्या अपनाते हैं पढ़ाई करते वक्त?
बिल्कुल बिल्कुल। पढ़ाई करते हुए जो स्ट्रेटजी है, अगर आप पढ़ रहे हैं तो भैया फिर दूसरी चीज़ें भूल जाएं एकदम, जो आप कर रहे हैं उसी में।
जैसे?
अगर आपको जैसे कभी कभी कुछ लोग होते हैं कि अगर उनको एक फील्ड में किसी में जाना है, मान लीजिए वो शुरू किए अपना आ, हमको शिक्षा लाइन में जाना है, तो ऑप्शन ना बनाए उसको, है ना, कि हम शिक्षा में भी जा सकते हैं, हम रेलवे का भी एग्ज़ाम दे दें, एसएससी का एग्ज़ाम दे दें, ऐसा नहीं। ऐसा होगा तो फिर दिक्कतें होने लगेंगी, क्योंकि आपका माइंड डाइवर्ट होने लगेगा, पार्ट बाय पार्ट आप उसमें वो फिर एक जगह कंसंट्रेट नहीं हो पाएंगे आप। इसलिए जिस फील्ड में आपको जाना है, सबसे पहले गोल अचीव करने के लिए गोल को सेट करना ज़रूरी है, है ना।
जी आ जाइए, आप भी आ जाइए। जी।
तो सेट गोल सेट करना ज़रूरी है। तो उसमें अगर आपको एजुकेशन लाइन में जाना है तो सिर्फ एजुकेशन लाइन का आप एग्ज़ाम की तैयारी करें, है ना। तब यूपीएससी हुआ, चाहे एसएससी हुआ, चाहे पीसीएस हुआ, कुछ भी हुआ, आप उसको उसके बारे में सोचें ही ना। क्योंकि अगर उसके बारे में आप सोचें तो फिर ये भी छूट जाएगा, वो भी नहीं मिलेगा, ये भी नहीं मिलेगा, है ना। तो सबसे पहला जो एम सेट करते हैं आप, उसके लिए ही आपको
आकाश एक बात बताइए, बगल में आपके पापा बैठे हैं,
हाँ।
बचपन में डांट उठ सुने हैं इनसे?
बहुत इस <laughs> इसके लिए बहुत मार खाया है।
मैं ये सवाल क्यों पूछ रहा हूँ,
हाँ।
अभी जब इंटरेक्ट होते होंगे पिताजी से और पापा से, जब हालांकि बाप और बेटे को एक पास बैठा के ये सवाल पूछना भी अपने आप में ज़रूरत वाली बात है, लेकिन फिर भी यह ज़रूरत मैं कर रहा हूँ। जब इंटरेक्ट होते होंगे तो फिर मनी मन कहते होंगे देखला पापा मारत रहला हो गई, ऐसा कुछ मतलब ये तो एक प्राउड तो फील होता होगा कि हाँ आपकी मतलब की उपलब्धि की वजह से पापा अब मतलब डांटते नहीं होंगे, मुस्कुराते होंगे देख के।
नहीं नहीं। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। मतलब इन जो भी मतलब हमारे जो हम लोग पहले बहुत इतन मतलब जो बैकग्राउंड था हमारा इतना अच्छा नहीं था, लेकिन पापा मम्मी हमारे दोनों लोग बहुत ही ज़्यादा मेहनत किए हैं हम लोग की पढ़ाई के ऊपर। तो हमेशा ही बहुत सपोर्ट, जो भी पहले डांटते मारते तो हमारे लिए डांटते मारते थे कि हम आगे बढ़ सके, उसी की उसी की वजह से हम नवोदय में सेलेक्ट हो पाए, ये भी एक प्लस पॉइंट था।
वो तो प्रसाद था। हमारे कैमरे के उस पार जो मेरा सहयोग कर रहे हैं वो भी नवोदयन है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
बाकी आ, मैं थोड़ा सा आपके पिताजी से जानना चाहूँगा।
हाँ हाँ।
सर बैठे रहिए आप। से सिर्फ एक ऐसा पॉइंट था जहाँ पे ये मतलब कि नहीं सेलेक्ट हो पाए, बाकी सब में धड़ाधड़ जिस जैसे एग्जाम दिए सेलेक्ट होते। जब रिजल्ट आता है और जब आपको ये पता चलता है कि बेटा सेलेक्ट हो गया, क्या अंदर से मतलब कैसा महसूस करते हैं?
खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता।
अभी आगे के लिए क्या कहेंगे अपने बेटे के लिए? अंकल पूरा भावुक हो गए और ये ये बहुत देखिए बहुत लाजमी होता है। मैं भी अपने पिताजी से चूँकि <laughs> बहुत ज़्यादा मार पड़ी है, मतलब यहाँ पे इस मैं ये दावा कर सकता हूँ कि इस कमरे में जितने लोग हैं अपने पापा से उतना मार नहीं खाएंगे जितना मैं खाया हूँ। लेकिन अच्छा लगता है जब आप आगे बढ़ते हैं और पिताजी आपकी खुशी को देखकर, आपकी उपलब्धि को देखकर खुश होते हैं। जब आपके परिचय से आपके पिता का परिचय होने लगता है तो उससे बड़ा मुझे लगता है कि किसी भी पिता के जीवन में, किसी भी बाप के जीवन में उससे बड़ी खुशी नहीं हो सकती है।
हाँ सही बात है। जैसे
क्या संघर्ष रहा है आपका बेटे को पढ़ाने में?
ये रहा जब नवोदय विद्यालय का प्रिपरेशन इनका चल रहा था, उस समय एक हमारे यहीं के टीचर हैं, प्राइवेट टीचर हैं, डॉक्टर भरथरी यादव जी, जो हमारे परिवार के मतलब फैमिली समझ लीजिए ट्यूटर थे और आज तक उनसे फैमिली रिलेशन है। और वो जब पढ़ा कर जाते थे तो मेरी पढ़ाई शुरू हो जाती थी उनके साथ। रात को ग्यारह बजे तक मैं पढ़ाता था फिर तीन बजे फिर इन लोगों को उठा, ये छोटे छोटे थे जब, तीन बजे फिर लेकर के मैं बैठ जाता था और तीन बजे से छः बजे तक फिर मैं पढ़ाता था। इन लोग नवोदय प्रिपरेशन कराने में दोनों भाई, दो भाई हैं, दोनों भाई नवोदय प्रोडक्ट हैं, दोनों का नवोदय में सिलेक्शन हुआ था और नवोदय में सिलेक्शन हुआ, नवोदय में एडमिशन इनका हो गया। बहुत छोटे थे, नवोदय में जब इनसे मिलने जाते थे बहुत भावुक चल रहा था, क्या बताएं।
हाँ मतलब बच्चे काफ़ी छोटे और आपको दूर रहना पड़ता है तो ये थोड़ा सा एक आ,
वहाँ से जब हम आते थे तो ये लोग रोते थे, बाहर हम रोते थे।
लेकिन उसका फल मिल रहा है अंकल आज तो उसका फल मिल रहा है।
बहुत मीठा फल मिल रहा है, अब तो गर्व से सर ऊंचा हो गया है।
चलिए और आगे भी अभी इनकी रफ्तार जो है वो रुकने वाली नहीं है आगे भी।
नहीं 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 नहीं, ऐसे बात नहीं है, लड़के हैं जुझारू हैं, ऐसा नहीं है। ये है जो भी टारगेट सेट करते हैं अचीव कर लेते हैं। इस बात का तो नाज है हमें अपने बच्चों पर कि बच्चे हैं मेहनती। दो बच्चे, दो लड़के दो लड़कियां हैं। अब ये सबसे बड़े हैं, इनसे छोटी इनकी एक बहन है, वो भी बीटीसी की हुई है, सीटेट क्वालिफाई है, सुपर टेट आने वाला है। अब उसमें परीक्षा देगी, अगर सिलेक्शन हो गया तो वो भी टीचर हो जाएगी।
सब मिला जुला के ये कहानी सुन के आपको एक चीज़ और समझना होगा। अभी अंकल ने बताया आकाश के पिताजी ने बताया कि मास्टर साहब के जाने के बाद किस तरह से ये रात के दस बजे ग्यारह बजे तक लेके इन लोगों को पढ़ाते थे और फिर तीन बजे चार बजे उठ के फिर से दोबारा से पढ़ाते थे। ये उन तमाम पिता जो अपने बच्चों की ज़िम्मेदारी छोटे पर उनको लगता है कि नहीं पैसा कमाना ये सब कुछ है, पैसा कमा लेना एक अलग विषय हो गया, लेकिन सबसे बड़ी बात होती है परवरिश की। जब तक आप अपने बच्चों पर पूरा ध्यान नहीं देंगे, मोबाइल वाली दुनिया से बाहर नहीं आएंगे, ये बता कौन रहा है जो दिन रात मोबाइल चलाता है, जब तक आप मोबाइल वाली दुनिया से बाहर नहीं आएंगे और बाहर आके अपने बच्चों को समय नहीं देंगे, तब तक इस तरह का परवरिश, इस तरह का जो अचीवमेंट है वो संभव नहीं है। क्या कहेंगे इस पे आकाश?
बिल्कुल सही बात है। आजकल लोग मोबाइल में ही ज़्यादातर ध्यान लगाते हैं।
शादी वादी अब तो मतलब
अरे अभी तो नहीं हुई है।
अच्छा, एक बहुत ही मतलब कि अब चूंकि लिबरल पत्रकार लिबरल होता है और ये सवाल भी बहुत ज़रूरी है, जैसे पढ़ाई वाले टाइम में कुछ गर्लफ्रेंड वगैरह वाला भी सिस्टम था कि नहीं? अब पापा माफ़ कर देंगे अगर आप बताएंगे तो।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं।
मैं माफ़ी दिलवा के
ऐसा कुछ नहीं था।
अरे अब सेलेक्ट हो गए, अब कोई दिक्कत नहीं है, अब आप बता सकते हैं।
ऐसा कुछ नहीं था।
अच्छा, कुछ क्रश वगैरह तो रहा होगा कि हाँ ये लड़की, मतलब किसी लड़की को देखे और कहे कि नहीं ये मेरी दुल्हन होना, मतलब इससे
नहीं क्रश था लेकिन पढ़ाई पे ही था।
अच्छा क्रश लड़का खेल गया सब मिला। चलिए बहुत बहुत लेकिन शुभकामनाएं आकाश, और अ, आपको भी बहुत बहुत बधाई। और मैं मतलब कि क्या बताऊँ, मेरे पास शब्द नहीं है, आपकी जो भावनाएँ हैं, आपकी जो भावुकता है, उसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है। लेकिन उम्मीद है कि आपको देखकर कई सारे लोग सीखेंगे एक पिता का रोल क्या होता है किसी बेटे की ज़िंदगी में, यह भी आपको इस कहानी से सीखने को मिलता है, इनकी स्टोरी से सीखने को मिलता है। और साथ ही साथ किस तरह से तैयारी की जाए। और आकाश की सबसे अच्छी जो मुझे बात ये लगी कि यदि आप टारगेट सेट करते हैं, आप गोल सेट करते हैं, तो आप एक ही चीज़ पे फोकस रखिए। जब मैंने यह माइक पकड़ा था, मैं ये बात इसलिए बार बार बता रहा हूँ और क्योंकि जब मैंने ये माइक पकड़ा था तो लोग कहते थे कि अच्छा पत्रकार हवा एकरे अलावा का, तो मुझे बड़ा अजीब लगता था कि इस तरह से लोग क्यों कह रहे हैं।
हाँ हाँ।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन जब तक आप फोकस नहीं रहेंगे तब तक आप किसी भी फील्ड में बेहतर नहीं कर सकते हैं। बाकी एक बार फिर से आप दोनों लोगों को बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
कैमरे के उस पार से मेरा सहयोग कर रहे हैं यशवंत, मैं विकास गोस्वामी और आप Inside Bharat TV देख रहे हैं। जय हिंद।